आज हम लोग बनाएंगे milk bread toast, जो आप ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और विद इन फाइव मिनट्स बन जाएगा, बट लगेगा ओनली तीन इंग्रेडिएंट्स। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमने लिया है दो स्लाइस वाइट ब्रेड, जिसमें हम अच्छे से बटर को लगा लेंगे। आप चाहे तो सॉल्टेड नहीं तो अनसॉल्टेड कोई भी बटर यूज़ कर सकते हैं, जैसे आपको पसंद है। दोनों ब्रेड के एक एक साइड में हम बटर को अच्छे से लगा लेंगे। तवा को हमने हल्का सा गरम कर लिया है। अभी हम ब्रेड के जिस साइड में बटर को लगाए थे उस साइड को नीचे की तरफ रख के हम ब्रेड को तवा पे रख देंगे और एक से डेढ़ मिनट के लिए हम इसको लो फ्लेम में टोस्ट कर लेंगे। जब तक ये टोस्ट हो रहा है, इसके बीच में हम ब्रेड के इस साइड में भी थोड़ा सा बटर लगा लेंगे। और हमने यहाँ पे लिया है वन फोर्थ कप मिल्क। इसको अभी हम थोड़ा सा चारों साइड में डाल देंगे, बाकी का हम बाद में यूज़ करेंगे। अभी दूसरा एक ब्रेड लेके हम इसके ऊपर रख देंगे। बटर वाला साइड हम नीचे की तरफ रखेंगे और हल्का सा प्रेस कर देंगे। उसके बाद हम इसके ऊपर भी हल्का सा बटर लगा लेंगे और फिर थोड़ा सा दूध हम इसके ऊपर भी डाल देंगे और फिर इसको पलट देंगे। उसके बाद बाकी का बचा हुआ दूध भी हम इसके ऊपर डाल देंगे और एक से डेढ़ मिनट के लिए हम इसको लो फ्लेम में टोस्ट कर लेंगे। एक से डेढ़ मिनट बाद हम इसको पलट देंगे। देखिए दोनों साइड से ही अच्छे से कलर आ गया है। लास्ट में हम इसके ऊपर छिड़क देंगे थोड़ा सा शुगर, बट ये ऑप्शनल है। तो अभी हम इसको पलट देंगे और 30 टू 45 सेकेंड्स के लिए हम इसको टोस्ट कर लेंगे। अगर आपको शुगर पसंद नहीं है तो आप एक एक साइड को और 30 सेकेंड्स करके फ्राई करके यहीं पे इसको स्टॉप कर सकते हैं। पलटने के बाद हम इस साइड में भी थोड़ा सा शुगर छिड़क देंगे और इस साइड को भी 30 टू 45 सेकेंड्स के लिए लो फ्लेम में टोस्ट कर लेंगे। तो बस ये रेडी हो गया है, तो हम गैस को ऑफ करके इसको सर्व कर लेते हैं। ये बहुत ही टेस्टी होता है खाने में और बहुत जल्दी बन जाता है, तो आप इसको ब्रेकफास्ट में ज़रूर ट्राई करें। ये milk bread toast की रेसिपी आपको कैसी लगी है ज़रूर मेरे साथ शेयर कीजिए। रेसिपी अच्छे लगने से लाइक और शेयर ज़रूर करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।